वेरी गुड मॉनिंग तो अल्ल स्टुडेंट बेटा आज हम लोग का ड्रॉइंग का पेपर है ठीक है ड्रॉइंग में हम लोग पेज नंबर 23 से बनाना सीखेंगे 22 तक हम लोग प्रिवेस वीडियो में बना चुके है ठीक है तो 23 में कहा गया रहा है पुट कार्बन पेपर संसेट बनाना हम लोग को सेंड पेपर से पुट कार्बन पेपर एड़ सेंड पेपर बिहाइंड देपेज पेज के पीछे मिला है पको and then trace the outline of the picture फिर उसका trace करना है पेटा उसकी outline trace करना है the result will shown on the sand paper and then color paper picture with poster color as shown फिर आपको poster color की तरह इसे color कर देना है जैसे इसमें दिखाए है यहाँ पिक्चर में आप लोग देखेंगे ठीक है रखने के पहले इसको Trace करना है फिर कलर करदेना है तो आप लोग यह कर लिजेगा ठीक है भी पेटड़ फिर Page Number 24 है हमारा Page Number 24 पर Autumn Tree Autumn Tree में यह Project Work है autumn Tree यानी पत जण वाला पेर इसमें क्या-क्या material required है white paper चाहिए brown poster color चाहिए and brush चाहिए brown color and brush tissue paper चाहिए two colors में glue चाहिए water चाहिए seizure catchy चाहिए small container चाहिए तो first बेटा ऐसे बिनाना है draw करके इसमें देहा है ना step by step on your sheet of white paper color on a brown tree trunk अपनी sheet पे ऐसे tree tree trunk बनाना है जैसे इसमें फॉर्स ट्रेप में बनाया गया है ठीक है second में आपको tissue paper को tiering करना है फार्डना होगा square shape में cut your tissue paper into square उसको square में cut करना है चोटे-चोटे piece के square shape में cut करना है third क्या करा है water down your glue in a small container mixed about one teaspoon of glue with one teaspoon of water फिर उसमें glue और water को mix करके बेटा and brush on leaves on your tree फिर उसमें ऐसे glue की help से बेटा कागश को आधे पानी में आधे ग्लू में कागश को deep करकर की इस पे लगाना है ठीक है चिपकाते जाना है don't forget to make some leaves falling to the ground ये मत भूलीगा कि कुछ पत्ते गिर रहे हैं क्योंकि बेटा आटमन में कुछ पत्ते गिरे हुए होते हैं ठीक है तो कुछ-कुछ ऐसे से आपको दूरी-दूरी पे ऐसे paste कर देना है तो ये आप लोग कर लिजगा अब 25 पे क्या कह रहा हमारा basket है 25 पे basket फिर्स्ट है बास्केट में एक foot लेना है उसको बीस के जम फोल्ड कर देना ने है कट-एलंग दाटSen लाइन 1 half inch और दर राइट इच भром दर राइट फिर उसको हाफ इंच कट करना है, ranBr würde प्ल इधार से एक बैक्वर्ड, इधार से फोल्ड कर देना है, ऐसे बिटा फोल्ड बौज साइड ओफ अपर फ्लैर्ड तू मीट दा सैंटर लाइन, फिर दोनों और सी जो फोल्ड किये थे उसको हमें सैंटर लाइन पे इसको और इसको मिला देना है संटर लाइन बीच में लाना है ऐसे हो जाएगा हमारा ठीक है repeat same फिर repeat करना fold the front side twice inside फिर उसको दो बार ऐसे fold दोनों को फिर ऐसे करेंगे बेटा फिर इसको इसको ऐसे fold करेंगी तो यह ऐसे बन जाएगा box की तरह second fold is tucked into the basket फिर बास्केट की रूप में बन जाएगा फोल्ड a b and c d along the dotted line to the center a b और c d a b और c d को dotted line से center यह जो है ना यहां पर इसे मिला देना है फिर 7 क्या करा repeat the same step with the with black flap with black flap repeat the same step फिर इसी step को फिर से repeat करना है so the shape of basket will be like this फिर आपका जैसे यह सब repeat करो कि बेटा वैसे आपका shape ऐसे बन जाएगा basket की तरह now pick pick the paper strip which you get from the step number two and fold in half as shown फिर बेटा जो यहां पर हमने यहां पर two है ना two यहां पर काटा था जो हमने जो यहां पर छोटा सी कट काटा था यह हमें basket बनाने काम में देगा अब वही चीज यहां पर है तो paste both ends of the strip फिर इसको दोनों end पर paste कर देना है जहां पर दोनों खतम हो रहे हैं दोनों तरफ से paste करके the side of your basket basket के दूनों side make a sharp create across the bottom paste करने बाद open the basket and flatten it at the base your holiday basket is ready ठीक है आपका basket बन जाएगा ओकी बेटा ऐसे बनेगा तो ऐसे फ्लोग बना के मेरे पर्सनल नंबर पी send कर देजिएगा